नमस्कार and I welcome you to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ अब तक आपने अगर World Affairs को सब्सक्राइब नहीं किया है तो subscribe to World Affairs. Now recently आपने सुना होगा कि Taiwan पर लगातार अग्रेशन कर रहा है china. एक के बाद एक हम देख रहे हैं कि पिछले तीन से लेकर चार दिन में सौ से ऊपर चाइनीज़ फाइटर एयरक्राफ्ट लगातार Taiwan का जो एयर स्पेस है, जो इनका डिफेंस जोन है, इसको वायलेट करते आए हैं। और अभी रिसेंटली तो आप अगर देखो तो आज के ही दिन में ए रिकॉर्ड 52 china के एयरक्राफ्ट यहाँ पर गए और Taiwan को लिटरली डरा कर ही आ गए। Taiwan को लगा कि इतने सारे एयरक्राफ्ट तो china ने हिस्ट्री में कभी भी नहीं भेजे, even during the trade war. तो एक बार को Taiwan के अथॉरिटीज़ को लग रहा था कि यहाँ पर वॉर स्टार्ट हो ही जाएगी, क्योंकि फॉर्मेशन बहुत अजीब थी। देखो, एक तो होता है कि एयरक्राफ्ट भेजना सारे के सारे हो Fighter Jets. इस पर्टिकुलर सिनेरियो में china ने यहाँ पर भेजे छत्तीस फाइटर जेट और बाकी जो एयरक्राफ्ट थे यहाँ पर ये बॉम्बर्स थे। इनमें से कई न्यूक्लियर बॉम्ब गिराने वाले भी बॉम्बर्स थे। नाउ वो कैरी क्या कर रहे थे उसके बारे में मैं कमेंट करूंगा नहीं, कोई जानकारी है नहीं। मगर आप एक मिलिट्री बॉम्बर जब एक कंट्री के ऊपर से गुजारते हो तो ये एक अल्टीमेट थ्रेट है। लिटरली आप यहाँ पे थ्रेट कर रहे हो कि हम अगर चाहें तो लिटरली तुम पे बॉम्बिंग कर सकते हैं और तुम कुछ इसके बारे में कर भी नहीं पाओगे। और इसलिए Taiwan के जो विदेश मंत्री हैं इन्होंने यहाँ पर कह दिया है कि हमारा देश आज के समय वॉर के लिए प्रिपेयर कर रहा है। Taiwan ने यहाँ पर मान लिया है कि हम ऐसे जी नहीं सकते, क्योंकि आप अगर Taiwan के पर्सपेक्टिव से सोचो साइकोलॉजिकली कितना ज़्यादा ये टॉर्चरस होता होगा कि एक देश आपके एयर स्पेस को वायलेट करके सीधा आपके ऊपर से गुजर गया और वो कंट्री आपसे कई गुना ज़रा बड़ा है, उसकी एयरफोर्स काफ़ी हद तक स्ट्रांग है। तो यही सब देखते हुए Taiwan ने यहाँ पर यह कहा है कि हमें वॉर के लिए यहाँ पर प्रिपेयर करना होगा। और इन्होंने यहाँ पर स्पेशली ऑस्ट्रेलिया को कहा कि हमारी हेल्प के लिए आओ। यहाँ पे आप देखोगे Taiwan के विदेश मंत्री ने यह कहा कि ऑस्ट्रेलिया को हमारी हेल्प करनी होगी। अब यहाँ पे आप कहोगे ऑस्ट्रेलिया क्यों हेल्प करेगा? Taiwan ने यहाँ पर यही कहा कि अब तो ऑस्ट्रेलिया के पास आ गई है न्यूक्लियर सबमरीन, अब तो ऑस्ट्रेलिया ऑकस पावर्ड हो गया है, तो ऑस्ट्रेलिया की सबमरीन सेंस अभी आई नहीं है, तो ऑस्ट्रेलिया कुछ ज़रा कर नहीं पाएगा यहाँ पर, इवन दो Taiwan चाहता है ऑस्ट्रेलिया की हेल्प। मगर Taiwan देखो आज के समय हर देश को ही कह रहा है कि एक बार को हमारी हेल्प के लिए आ जाओ। इन्होंने गुहार लगाई है यूएसए को, वेरियस कंट्रीज़ को गुहार लगाई है कि कोई तो आज के समय आकर इनकी सपोर्ट में आ जाए, कुछ अपने फाइटर एयरक्राफ्ट यहाँ पर डिप्लॉय कर दे as a show of strength. मगर कोई भी देश इस वक्त Taiwan के सपोर्ट में नहीं आ रहा। मैं आपको ये बता दूं कि यूएसए के भी कोई भी सोल्जर Taiwan में डिप्लॉयड नहीं है। यूएसए के सोल्जर आपको मिलेंगे जापान में, फिलीपींस में हैं। Taiwan आज के समय ऑलमोस्ट निहत्था ही आप मान लो। और अब देखिए कड़वी बात है मगर हमको एक्सेप्ट करनी होगी। रिसेंटली यूएसए ने जो अफगानिस्तान में किया, जो बाइडन बोलते रह गए कि हमने अफगानिस्तान की आर्मी को ट्रेन किया है, वो तीन लाख सोल्जर्स हैं, वो तालिबान के सामने नहीं झुकेंगे, अभी तो स्ट्रगल लंबी चलेगी।
आपके सामने था, गिनती के कुछ ही दिनों में पूरी की पूरी तीन लाख की फौज गिर गई। तो वो दृश्य देखकर Taiwan भी नर्वस है कि यूएस भी एक हंड्रेड परसेंट रिलायबल कंट्री है नहीं, और जो बाइडन की जो सॉफ्ट पॉलिसी है वो देखते हुए कोई बड़ी बात नहीं है कि चाइना एक दिन अचानक से बड़ा अटैक करे और हम सब लोग सुबह सुबह उठे और न्यूज़ आ रही हो कि चाइना के सोल्जर्स Taiwan पर चढ़ चुके हैं और बहुत सारा एरिया उन्होंने यहाँ पर कैप्चर कर लिया और अभी आगे एडवांस कर रहे हैं, और यूएस अपील ही करता रहे कि चाइना को ऐसा नहीं करना चाहिए, हम निंदा करते हैं, निंदा करते हैं, और इसी सब में ही यहाँ पर Taiwan निकल जाए। ये एक जेन्युइन फियर है आज के समय Taiwan के लोगों में। नाउ इसके रिस्पॉन्स में Taiwan क्या कर सकता है, क्या सॉल्यूशन हो सकता है इस प्रॉब्लम का, ये सब हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा कि इनमें से कौन सी वो कंपनी है, चार कंपनीज के यहाँ पे नाम दिए हुए हैं, किया मोटर्स, एसस, निसान और हिताइची। आपको ये बताना है कि इनमें से वो कौन सी कंपनी है जो Taiwan बेस्ड है। कमेंट सेक्शन में करो आंसर। मैं चाहता हूं आप सब लोग इस क्वेश्चन को अटेंड करें in the comment section below. सही उत्तर मैं आपको वीडियो के अंत में प्रोवाइड कर ही दूंगा। नाउ सबसे पहले यहाँ पे आप क्वेश्चन पूछेंगे, चाइना इतना अग्रेसिव क्यों है? लगातार एक के बाद एक ये Fighter Jet एक कंट्री के ऊपर क्यों भेजेंगे? ये साइकोलॉजिकल एक आप कह सकते हैं हरासमेंट यहाँ पर चाइना क्यों कर रहा है Taiwan की? देखिए इसके मल्टीपल रीज़न है। सबसे बड़ा रीज़न तो यहाँ पे मैं कहूँगा ऑकस पैक्ट, जो ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस का पैक्ट हुआ है, जिसके अंडर यूके और यूएसए प्रोवाइड करेंगे न्यूक्लियर अटैक सबमरीन्स ऑस्ट्रेलिया को। इस बात को लेकर चाइना काफ़ी हद तक नर्वस है और चाइना प्राइमरली इस बात से भी काफ़ी गुस्सा है कि ऑकस पैक्ट जब लिखा गया उसमें प्राइमरली Taiwan का मेंशन है कि जो भी हम यहाँ पर तैयारी कर रहे हैं ये इन द फ्यूचर Taiwan के डिफेंस को ध्यान में रख के ही कर रहे हैं। दूसरा इशू यहाँ पर यह भी है कि आज के समय बहुत से यूरोपियाई देश है वो ओपनली चैलेंज कर रहे हैं चाइना को और अब Taiwan को ताइपे नहीं बुला रहे। आपको पता होगा चाइना प्रेशर डालता है दुनिया भर को कि Taiwan शब्द ही इस्तेमाल नहीं करना आपको। आप Taiwan को क्या बुलाओगे चाइना के हिसाब से? ताइपे। ताइपे ऑफ कोर्स कैपिटल है Taiwan की, तो चाइना कहता है कि Taiwan नाम का कोई देश नहीं है। हाँ, उनकी एक कैपिटल है, तो आप कह सकते हैं कैपिटल एक सिटी है चाइना की, उससे हम यहाँ पे बातचीत कर रहे हैं। तो सिंस अब लिथुआनिया जैसे कंट्रीज खड़े हो रहे हैं चाइना के अगेंस्ट, अपने लोगों को कह रहे हैं कि चाइनीज़ फ़ोन यूज़ करना बंद कर दो, और जो Taiwan की एम्बेसी है अपने कंट्री में वहाँ पे ओपनली लिखवा रहे हैं कि ये Taiwan की एम्बेसी है, ताइपे वगैरह कुछ नहीं है, this is the country of Taiwan. इस बात को लेकर भी चाइना काफ़ी हद तक गुस्सा है। फिर देखो एक बहुत ही बड़ा रीज़न यहाँ पर यह भी है कि भारत और Taiwan की जो आज के समय डील बहुत ही तेजी से आगे बढ़ रही है सेमीकंडक्टर चिप्स के लिए, ये भी एक बहुत ही बड़ा रीजन है चाइना के अग्रेशन का। और by the way India Taiwan की जो मेगा डील होने वाली है इन द फ्यूचर, जिसके बारे में हो सकता है कि जल्दी आप एक अच्छी न्यूज़ सुने, 56,000 करोड़ की जो डील है इस पर मैं एक वीडियो बना चुका हूं, करीब आठ लाख लोगों ने वीडियो देखी थी। आप चाहे तो ये वीडियो देख सकते हैं, सिंपली सर्च कर लेना सेमीकंडक्टर World Affairs, आपको ये वीडियो मिल जाएगी। नाउ यहाँ पे आप पूछ सकते हैं रियली एक ऐसी डील जो अभी हुई भी नहीं है और सेमीकंडक्टर, रियली सेमीकंडक्टर के इशू को लेकर चाइना इतना गुस्सा होगा? तो देखिए Taiwan ने खुद ही कह दिया है कि जो सेमीकंडक्टर की चिप सप्लाई है ये बुरी तरीके से इम्पैक्ट हो सकती है अगर चाइना इसी तरीके से अग्रेशन करता गया Taiwan के अगेंस्ट, क्योंकि Taiwan को जो अपने पोर्ट्स हैं, जो बंदरगाह हैं, ये सिक्योर करने होंगे, अपने एयरबेसेस को और ज़रा स्ट्रॉन्ग करना होगा। तो उस दौरान पॉसिबिलिटी ये भी है कि इनकी फैक्ट्री प्रोडक्शन का जो आउटपुट है ये भी कुछ हद तक गिर जाए और Taiwan all together semiconductor manufacture ना कर पाए। इस बीच कुछ एक्सपर्ट्स Taiwan के ये भी मान रहे हैं कि चाइना अभी के लिए सिंपली ये चाहता है कि इंडिया के साथ जो भी Taiwan की डील इन प्रोसेस है ये फ्रीज हो जाए। जैसे ही इसकी ये न्यूज़ आती है कि Taiwan ने अभी के लिए जो इंडिया के साथ डील है फ्रीज कर दी है, चाइना इस तरीके से इस कंट्री को हरास करना बंद कर देगा अपनी एयरफोर्स से। नाउ ये ऑफ कोर्स Taiwan के कुछ एक्सपर्ट्स कह रहे हैं, Taiwan न्यूज़ में इस पर कुछ आर्टिकल्स पब्लिश हुए थे। नाउ अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपका ये होगा कि यूएस क्या कह रहा है इस वक्त, यूएस की तरफ से स्टेटमेंट क्या आई है। देखो यूएस ने ये बोला है कि देखिए Taiwan को अपनी सेफ्टी तो खुद ही देखनी होगी, हम लोग अपने सोल्जर्स वहाँ पे भी भेज नहीं रहे। हाँ, हम Taiwan को तैयार कर रहे हैं कि कल को अगर चाइना की एक यहाँ पे इन्वेजन होती है तो वो लोग खुद को बचा पाएँ। और यूएस की जो इन्वॉल्वमेंट की बात होती है तो वहाँ पे ये लोग वर्ड यूज़ करते हैं टैम्पिंग डाउन। टैम्पिंग डाउन पता है क्या होता है? अब मान लो आ, कोई आदमी है वो दीवार बना रहा है, ठीक है, उसमें वो ईंट ना दो ईंटों के बीच में रख रहा है। तो काफ़ी बार आपने देखा होगा कि ईंट जब नीचे हम रख रहे होते हैं तो फिट नहीं होती दोनों ईंटों के बीच में, थोड़ा सा आपको ऊपर से ना एक दो बार टैप टैप करके मारना होता है कुछ हथौड़े से या हाथ से, तब वो ईंट फिट हो जाती है। तो उसको कहते हैं टैम्पिंग डाउन। इनके शब्द ही बहुत ज़्यादा ये अजीब यूज़ कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं सॉफ्ट वर्ड यूज़ कर रहे हैं कि हम थोड़ा बहुत पीछे थोड़ा बहुत टैप टैप कर देंगे यहाँ पर चाइना को और उससे हम उम्मीद करते हैं कि काफ़ी हद तक ये कंट्रोल में आ जाएगा। और बार बार यहाँ पर यूएस सेम स्टेटमेंट फिर से दोहराता है कि we have good relations of course with Taiwan, we have commitments to Taiwan that are enduring since 1970. Hicks said the primary issue is that the US is helping Taiwan to raise its self-defense capabilities against China. इनके पास खुद एबिलिटी होनी चाहिए कि अपने आप को डिफेंड कर पाए। तो देखिए बाइडन की जो पॉलिसी अफगानिस्तान में थी सेम पॉलिसी लग रहा है कि यहाँ पर भी है कि Taiwan के जो फोर्सेस हैं उनको साल में एक दो बार कुछ एयरक्राफ्ट भेज दो और उम्मीद करो कि चाइना की एयरफोर्स जहाँ पे दो तीन एक्चुअली तीन हज़ार से भी ऊपर फाइटर एयरक्राफ्ट हैं, इनके पास एम्फीबियस व्हीकल्स हैं, एक ह्यूज आर्मी है, ऐसी आर्मी को Taiwan रोक लेगा। तो आ, मैं यही कहूँगा कि अगर बाइडन की प्रेसिडेंसी में Taiwan भी निकल गया यूएस के हाथ से और Taiwan एक पार्ट बन जाता है चाइना का, तो उससे दुनिया ही यहाँ पे डिक्लेयर कर देगी कि बाइडन यूएस की हिस्ट्री के वर्स्ट प्रेसिडेंट हैं। ना अब यहाँ पर आप पूछोगे मगर इस सब का सोल्यूशन क्या हो सकता है? देखिए एक सोल्यूशन है जिसके बारे में बातचीत चल रही है 1970 से, वो ये है कि Taiwan को एक न्यूक्लियर बॉम्ब पकड़ा दो, that will be the end of all conflict. उसके बाद china भूल कर भी नहीं सोचेगा कि Taiwan पर इन्वेजन करनी है। नाउ ये देखिए पॉसिबल तभी हो पाता अगर मान लीजिए डोनाल्ड ट्रंप जैसा कोई बोल्ड लीडर इस वक्त यूएस को लीड कर रहा होता, मगर जो बाइडन का लगता नहीं है कि यहाँ पे ये ऐसा कोई डिसीजन लेने वाले हैं। वो यही कहेंगे कि Taiwan को हम प्रिपेयर करा सकते हैं ताकि ये खुद को डिफेंड कर पाए एक इन्वेजन से। ना वापस आते हैं हमने क्वेश्चन पे कि इनमें से कौन सी कंपनी एक ताइवानीज कंपनी है, तो सही उत्तर यहाँ पे है option option B Asus. Asus एक बहुत ही famous multinational computer hardware consumer electronics company है। ये लोग मोबाइल, लैपटॉप वगैरह बहुत कुछ एस्टेब्लिश करते हैं। ये कंपनी बनाई गई थी 1989 में। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि Unacademy के कॉम्बो कोर्सेज अवेलेबल हैं। सिंपली जाओ कमेंट सेक्शन में, पिन कमेंट में आपको मिलेगा ये लिंक, यहाँ पर करो क्लिक और यहाँ पे आप देख पाओगे ये है Unacademy का कॉम्बो पैकेज, जिसके अंडर आप यूपीएससी प्रीलिम्स, मेंस और ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी यहाँ पे आप कर पाएंगे। आपको मिलेगी live classes, test series, structured courses. मगर जो ये कॉम्बो पैकेज है ये परचेज करने से पहले अगर आप यूज़ करते हैं कोड PD10 तो प्राइसेस यहाँ पे अपने आप गिर जाएंगे। So use the code PD10 and the prices will follow. By the way ये कॉम्बो कोर्सेज के जो कंपोनेंट्स हैं, प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल कोर्सेज, ये अलग अलग परचेज करोगे तो वैसे ही आपके ten to fifteen thousand rupees extra खर्च होंगे। तो कॉम्बो कोर्स में हमेशा आपके पैसे बचेंगे। तो आपको अगर कोर्स परचेज करना है, go for the combo course. So इसी नोट के साथ ये है यहाँ पर वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.